आइए आज हम सामाजिक सुधार आंदोलन के बारे में पढ़ते हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हमने अठारह के क्रांति के बारे में पढ़ा चुके हैं। यहाँ से कई बार क्वेश्चन पर, चाहे कोई भी एग्जाम हो, चाहे पीसीएस हो, चाहे दरोगा हो, चाहे एसएससी हो, कोई भी जनरल कंपटीशन, यहाँ से सामाजिक सुधार आंदोलन से क्वेश्चन आता ही आता है। तो आइए हम देखते हैं एक एक करके। जैसे कि पहले हमारा है ब्रह्म समाज, उसके बाद से आर्य समाज, उसके बाद से रामकृष्ण मिशन, उसके बाद से थियोफिस थियोसोफिकल सोसाइटी, इन सब के बारे में पढ़ा जाता है एक एक करके। यहाँ से कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। अब जैसे कि अब हम जानते हैं पहला है ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने किया था। ये क्या किए थे कि ये ब्रह्म समाज की स्थापना इसके इस समा इस संस्था का इस संस्था से ये क्या करते थे कि जो भी उसमें हिंदू हिंदू धर्म में जो कुरीतियाँ थी उनका यह विरोध करते थे। जैसे कि सती प्रथा का, बाल विवाह का, इस सब का विरोध कौन करते थे? यही राजा राम मोहन राय कहते थे कि सती प्रथा गलत है। अभी सती प्रथा जिसमें क्या होता था कि इसमें जब जिस किसी महिला की पति मर जाते थे तो उस महिला को क्या किया, जिंदा जलाया जाता था उसके पति के साथ। अब वो यही था सती प्रथा थी। यह भी क्या थी, यह भी एक समाज की बुराई ही थी। तो इन बुराइयों में इन्होंने क्या किया था, इसका विरोध किया था। क्यों? राजा राम मोहन राय ने। यह इसलिए इन्होंने सती प्रथा का सबसे ज़्यादा विरोध किया क्योंकि यह क्या हुआ था कि इनके बचपन में ही इनकी माता मर गई थी, माता मर गई थी और उसके बाद से इनका पालन पोषण इनकी भाभी ने किया था। लेकिन कुछ चल आगे समय जाकर क्या होगा कि इनकी भाभी की भी मृत्यु हो जाएगी। किन की? राजा, इनकी भाभी के कारण इनकी भैया का मृत्यु हो जाता है, राजा राम मोहन राय के। अब जब इनके भैया का मृत्यु हो जाता है तो ये क्या करते हैं कि सभी लोग इनके भाभी को जिंदा जला देते हैं, जैसे सती प्रथा। तो यही तभी से ये कल ठान लिए, प्रण कर लिए कि आज की बात से हम सती प्रथा के विरोध करेंगे। तो यही राजा राम मोहन राय ने क्या करा है कि सती प्रथा का इन्होंने विरोध किया और क्या करेंगे अठारह सौ उनतीस ईस्वी में विलियम बेंटिंक होगा उसमें भारत में गवर्नर जनरल, उसी के ही सहायता से क्या करेंगे, सती प्रथा का समाप्त, बैन लगा देंगे या समाप्त कर देंगे। तो कई बार क्वेश्चन पूछा कि सती प्रथा का अंत किसने किया था, तो राजा राम मोहन राय ने। किसके सहयोग से? तो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में विलियम बेंटिंक के सहयोग से। इनके प्रमुख सहयोगी थे उसमें डेविड हायर, ये भी एक अंग्रेजी ही था जिनका सहयोग किया था। इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने हिंदू धर्म के अनेक कुप्रथाओं के विरोध करने के कारण ही इन्हें क्या कहा जाता है, भारतीय पुनर्जागरण या आधुनिक भारत का अग्रदूत कहा जाता है। तो भारतीय पुनर्जागरण और आधुनिक भारत का अग्रदूत राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। और क्या होता है कि यह इनका तो पहले मूल नाम था राम मोहन राय, इनको राजा की उपाधि दिया था अकबर द्वितीय ने। कई बार क्वेश्चन पूछा कि राजा राम मोहन राय को अक, राजा की उपाधि किसने दिया था? तो अकबर द्वितीय ने दिया था। और इन्होंने क्या किया था कि यह बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति थे, इन्होंने बहुत विद्वान, इन्हें कई भाषाओं का जानकार था, जैसे कि हिंदी हो, अंग्रेजी हो, फारसी हो, उर्दू हो, इन सभी भाषाओं का क्या इनको अच्छी तरह से जानकारी था। इनकी एक पत्रिका निकलती, सर्वाधिक पत्रिका समाचार पत्र लिखते थे जिनमें फारसी भाषा में होता था, जिसमें इनके सबसे प्रमुख जो अखबार थे, एक था मिरातुल अखबार जो फारसी भाषा में इन्होंने लिखा है, और उसके बाद से संवाद कौमुदी, यह इन्होंने बंगाली भाषा में लिखा हुआ है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा है कि मिरातुल अखबार राजा राम मोहन राय ने किस भाषा में लिखा है, तो फारसी भाषा में लिखा है, और उसके बाद से संवाद कौमुदी तो इन्होंने बंगाली भाषा में लिखा था। उसके बाद से इन्होंने क्या किया था कि अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में यह गए थे लंदन, अकबर द्वितीय के पेंशन को बढ़वाने के लिए। कहाँ गए थे? लंदन, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में। यहीं पर क्या होगा कि इनकी मेनिनजाइटिस नामक एक बीमारी हो जाएगी, जिसके कारण इनके क्या है लंदन में ही इनकी मृत्यु हो जाएगी, किनकी? राजा राम मोहन राय की। उसके बाद से ये क्या करेंगे कि जब इनकी मृत्यु हो जाएगी तो क्या होगा कि जो ब्रह्म समाज होगा, इनके दो ठो शिष्य थे, एक का नाम था देवेंद्र नाथ टैगोर और दूसरा का नाम था केशव चंद्र सेन। तो यही क्या करेंगे, आगे ब्रह्म समाज की देख रेख करेंगे, लेकिन कुछ सालों के बाद ये क्या होगा कि के देवेंद्र नाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन के बीच मतभेद होने लगेगा, जिसके वजह से क्या करेंगे कि ये दोनों अपना अपना एक अलग समाज की स्थापना करेंगे। जैसे में कि देवेंद्र नाथ टैगोर क्या करेंगे कि अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में यह भारतीय आदि समाज की स्थापना करेंगे, और केशव चंद्र सेन क्या करेंगे कि अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में वेद समाज की स्थापना करेंगे। तो यह इन, इन, इनके ही दो शिष्य थे, ये वेद समाज के। तो क्वेश्चन पूछता है कि वेद समाज के संस्थापक कौन थे, तो यही केशव चंद्र सेन, जो किसके शिष्य थे, यही राजा राम मोहन राय के शिष्य थे। तो यह था आज के ब्रह्म समाज के बारे में। अब हम देखते हैं आर्य समाज के बारे में। तो आर्य समाज के संस्थापक की संस्थापक थे दया दयानंद सरस्वती। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में गुजरात में हुआ था। और उसके बाद से एक क्या हो गया कि इन्होंने अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में इन्होंने क्या किया था, आर्य समाज की स्थापना किया था। कब? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुंबई में किया था। और इसी आर्य समाज का एक शाखा अठारह सौ सतहत्तर में दो साल बाद ये लाहौर में खोले थे। और उसके बाद से इन्होंने आर्य समाज का एक नारा था भारत भारतीयों के लिए। कई बार क्वेश्चन पूछा है कि आर्य समाज का नारा क्या था, तो भारत भारतीयों के लिए था। जबकि एक जबकि इनका व्यक्तिगत रूप से नारा था दया दया दयाराम दयानंद सरस्वती का। ये थे, ये कहते थे कि वेदों की ओर लौटो। तो दयानंद सरस्वती ने क्या नारा दिया था, तो इन्होंने नारा दिया था, था कि वेदों की ओर लौटो। और ये दयाराम दयानंद सरस्वती के जो गुरु थे उनका नाम था ब्रिजानंद। इन्होंने भी क्या किया था कि जो भी उस समय के हिंदू कुप्रथाओं थी उनका विरोध किया था, जैसे कि सती प्रथा, बाल विवाह, प्रदा प्रथा, इन सब का विरोध किसने किया था, यही दयाराम दयानंद सरस्वती ने किया था। उसके बाद से इनके क्या होगा कि इनके मृत्यु के बाद इनके एक शिष्य थे जिनका नाम था हंसराज। तो हंसराज ने क्या किया था कि इन्हीं के ही नाम पर एक स्कूल खोला, जैसे डीएवी कॉलेज होता है। तो डीएवी का फुल फॉर्म होता है दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना किया था। किसने किया था? तो हंसराज ने किया था। और हंसराज किसके शिष्य थे? तो यही दयानंद सरस्वती के शिष्य थे। उसके बाद से हम देखते हैं रामकृष्ण मिशन के बारे में। तो रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे स्वामी विवेकानंद और इनके गुरु का क्या नाम था? तो रामकृष्ण परमहंस। अपने गुरु के नाम पर ही ये क्या करते थे? रामकृष्ण मिशन की चलाते थे। कौन शुरुआत किए थे? कौन? स्वामी विवेकानंद। इनका जन्म हुआ था 12 जनवरी अठारह ईस्वी को हुआ था और इनके स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम था नरेंद्र दत्त। उसके बाद से इन्होंने क्या किया था कि इनकी प्रारंभिक शिक्षा, देख रेख सब पढ़ाई इनके गुरु ही कौन संभाले थे? रामकृष्ण परमहंस ने इनको दिया था पूरा धार्मिक ज्ञान। और उसके बाद से ये क्या करेंगे कि अट्ठारह सौ छियासी ईस्वी में ये क्या करेंगे कि कोलकाता में एक मठ का निर्माण करेंगे जिसका नाम होगा बेलूर मठ। कई बार क्वेश्चन पूछा कि बेलूर मठ का स्थापना कब हुआ था? तो अट्ठारह सौ छियासी ईस्वी में। किसने किया था? तो यही स्वामी विवेकानंद ने किया था। और आगे चल के यही बेलूर मठ क्या होगा कि अट्ठारह सौ संतानवे ईस्वी में क्या हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय बन जाएगा इसी का, बेलूर मठ का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय बना देंगे। और उसके बाद से इन्होंने क्या किया था, इत-, इतना काम ये कहेंगे। उसके बाद से ये क्या कहेंगे, अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद जाएंगे अमेरिका। ये शिकागो में, एक अमेरिका के में एक शिकागो, वहीं पर एक शिकागो धर्म सम्मेलन होगा, तो वहीं पर इन्होंने अठारह सौ तिरानवे में भाग लिया था। तो जब ये गए थे तो ये क्या कहते, भारतीय एक संत थे स्वामी विवेकानंद, तो ये संत के पोशाक में गए थे। लेकिन वो जब गए थे तो वहाँ पे जब जो भी अमेरिकी व्यक्ति था वो सब टाई बेल्ट वाला पहना पहना हुआ था। और ये क्या हुआ था कि इनका वेशभूषा देखकर स्वामी विवेकानंद का तो शुरुआत में इन्होंने मजाक उड़ाया था कि यह कैसा वस्त्र पहना है, लेकिन जब यह भाषण देने लगे तो हमें लग रहा है कि वो एक ऐतिहासिक भाषण था। अब वो पूरा जो उस समय पूरा अमेरिकी जो भी अमेरिका का व्यक्ति जो, जो आया था वो भाषण धार्मिक शिकागो सम्मेलन में वो क्या कहते, स्वामी विवेकानंद का एकदम भक्त बन गया, ऐसा भाषण दिए थे। उसके बाद से ये क्या करेंगे कि इनकी वही अठारह सौ छियानवे ईस्वी में वेदांत सोसाइटी की स्थापना न्यूयॉर्क में करेंगे। यह भी कई बार क्वेश्चन पूछा है कि वेदांत सोसाइटी की स्थापना कौन किया है, तो स्वामी विवेकानंद ने। कहाँ पर किया है, तो इन्होंने न्यूयॉर्क में किया था। उसके बाद से इनकी भी मृत्यु हो जाएगी उन्नीस सौ दो ईस्वी में। उसके बाद इनके मृत्यु के बाद ही इन्हें कहा जाता था कि ये इन्हें हिंदू नेपोलियन या तूफानी हिंदू कहा जाता था स्वामी विवेकानंद को। तो हिंदू नेपोलियन या नेपोलियन या तूफानी हिंदू किसे कहा जाता था? स्वामी विवेकानंद को। सुभाष चंद्र बोस ने कहा था स्वामी विवेकानंद को कि यह भारत के आध्यात्मिक गुरु हैं। तो यह भी कुछ क्वेश्चन पूछा हुआ है कि भारत का आध्यात्मिक गुरु किसने कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। अब हम देखते हैं थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में। तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुआ था? तो अट्ठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में जो कनाडा में हुआ था। इसके संस्थापक थे मैडम ब्लावाटास्की व कर्नल आल्क आल्क काट। ये दोनों ध्यान दीजिएगा, मैडम ब्लावाटास्की और कर्नल आल्क काट। ये क्या करते थे, इनकी भी मुख्य उद्देश्य यही था कि संस्कृति जो संस्कृत संस्कृति और शिक्षा को बढ़ावा देना था। और उसके बाद से इसी का ही थियोसोफिकल सोसाइटी का एक शाखा खोला गया अठारह सौ छियासी ईस्वी में मद्रास के अडियार में, और वही क्या कर उसी को मुख्यालय बनाया गया। उसके बाद से क्या होगा कि इसी थियोसोफिकल सोसाइटी के एक सदस्य बनकर आएंगी जिनका नाम होगा एनी बेसेंट। वह चाहेंगे कि भारत में होम होम रूल की स्थापना हो, प्रारंभ करना चाहती थी, लेकिन यह इनकी यह आगे चलकर यह सफल नहीं हुआ था। Home rule league, home rule आंदोलन या होम रूल, लेकिन यह आगे चलकर सफल नहीं हुआ था। उसके बाद से एक आता है और सामाजिक सुधार में यंग बंग आंदोलन। तो यंग बंग आंदोलन की शुरुआत किसने किया था? तो हेनरी विलियम डेरोजियो ने किया था। कब? अट्ठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। यह क्या हुआ था? यह बंगाल के युवाओं से शुरू द्वारा शुरू किया गया था। इनका मुख्य उद्देश्य था कि भारत में प्रेस स्वतंत्रता को बनाए रखे जाए, लेकिन उसमें क्या होता, अंग्रेज क्या करते, प्रेस प्रेस पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। वो प्रेस के वो जैसे चाहते थे वैसे ही समाचार पत्र छपता था। उसके बाद से हम देखते हैं मुस्लिम सुधार आंदोलन। तो मुस्लिम सुधार आंदोलन में ज़्यादा नहीं है, मात्र तीन ठो है। एक नाम है वहाबी आंदोलन। तो वहाबी आंदोलन के संस्थापक कौन कौन थे? तो सैयद अहमद बरेली थे वहाबी आंदोलन के संस्थापक। इन्होंने अपना केंद्र बनाया था पटना में। इनका मुख्य उद्देश्य यही था कि हम लोग को पश्चिमी संस्कृति का विरोध करना था। मतलब ये क्या कहते थे कि अब मान लीजिए कि यूरोपीय कल्चर को भारत में नहीं लाना चाहते थे, वो कहते थे कि भारत का जो मुख्य कल्चर है उसी को अपनाया जाए। यह भी तो ये क्या इनका मुख्य उद्देश्य यही था कि पश्चिमी संस्कृति के विरुद्ध। उसके बाद से इन एक और आया था मुस्लिम सुधार में अलीगढ़ आंदोलन। तो इसकी शुरुआत किए थे सर सैयद अहमद खान ने। तो अलीगढ़ आंदोलन की शुरुआत किसने किया था? तो सर सैयद अहमद खान ने किया था। इन्होंने इसका इसका प्रारंभिक शुरुआत अलीगढ़ से हुआ था। इसका मुख्य उद्देश्य यही था कि मुस्लिमों को शिक्षा देना, शिक्षित करना था। तो अब इन्हीं के इसी के ही उद्देश्य से क्या करेंगे कि सर सैयद अहमद खान 1875 ईस्वी में एक यूनिवर्सिटी का स्थाप कॉलेज की स्थापना करेंगे, जिसका नाम होगा Aligarh Anglo Oriental College, Aligarh Anglo Oriental College. और उसी के बाद यही अलीगढ़ एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज 1920 में हो जाएगा अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। और इनको क्या कहते हैं, ये पेट्रियाटिक एसोसिएशन के संस्थापक भी कौन थे? सर सैयद अहमद खान थे। उसके बाद से हम देखते हैं अहमदिया आंदोलन। तो अहमदिया आंदोलन की शुरुआत किए थे यही मिर्जा अहमद खान ने शुरुआत किए थे। कौन? अहमदिया आंदोलन की शुरुआत किसने किया? तो मिर्जा अहमद खान ने किया था। उसके बाद से ये क्या करेंगे कि यह गुरदासपुर में शुरुआत हुआ था। ये चाहते थे कि हिंदू मुस्लिम में एकता लाना, मुख्य उद्देश्य इनका यही था मिर्जा अहमद खान को। लेकिन ये क्या करेंगे कि आगे चलकर ये क्या करेंगे कि मुस्लिम थे, ये कह देंगे कि हम कृष्ण भगवान के अवतार हैं, जिसके बाद से क्या हो जाएगा हिंदू मुस्लिम में और विरोध हो जाएगा, क्योंकि यह मुस्लिम होकर क्या करे कृष्ण भगवान के अवतार, जिसके वजह से क्या होगा कि हिंदू इनसे नाराज़ हो जाएगा। और उसके बाद से जो यह मुस्लिम थे और ये कह दिए कृष्ण भगवान का, अब यह मुस्लिम वाला भी नाराज़ होगा कि ये क्या कहे कि यह मुस्लिम होकर वो कृष्ण का अवतार बता रहे हैं, जिसके वजह से यह भी आंदोलन उतना सफल नहीं हुआ था।